Hey everyone, thank you so much for joining in. Guys, Google Ad playlist के एक्सटेंशन वीडियोस में इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे तीन ऐसे एक्सटेंशंस के बारे में जो बहुत ही काम के हैं और बहुत ही यूजफुल हैं अगर आप उन्हें अच्छी तरह से यूज करते हैं। फर्स्ट एक्सटेंशन है आपका Location Extension, सेकंड है Structured Snippet, थर्ड है Callout extension और एक और एक्सटेंशन की बात करेंगे वो है Price extension की। ये तीन या चार एक्सटेंशन ऐसे हैं या एसेट्स आप बोल सकते हैं जो कि आपके सर्च एड्स को काफी ज्यादा एनहांस कर देते हैं, उसकी अपीलिंगनेस एनहांस कर देते हैं और आपकी सीटीआर प्लस रेलेवेंसी को काफी हद तक बढ़ा देते हैं। वन बाय वन बात करते हैं चारों एक्सटेंशन के बारे में। तो यहाँ पर आपको चारों एक्सटेंशंस या फिर एसेट्स यहाँ पर मिलते हैं आपके Google ads manager के अकाउंट के अंदर और यहाँ पर अभी तक हमने बाकी एक्सटेंशंस के बारे में बात कर लिया है। यहाँ पर अब है Location Extension. अगर आप Location Extension या लोकेशन Asset के बारे में बात करेंगे तो आपने जनरली देखा होगा कि जब आप सर्च करते हैं, मैं आपको इसका एक एग्जांपल दिखाता हूं। तो अगर हम एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पर Location Extension एग्जाम्पल हम बात करें तो यहाँ पर आपने बहुत बार ऐसे देखे होंगे कि जो बिजनेसेस ऐसे हैं जहां पर फुटफॉल उनको चाहिए या जो उनके स्टोर्स हैं, जो उनके शोरूम्स हैं, वहां पर वो लोगों को बुलाना चाहते हैं, लोकेशन स्पेसिफिक बिजनेसेस हैं, वहां पर आपने एड्स के नीचे लोकेशंस इस तरह से देखी होंगी। जैसे मान लीजिए कोई स्टोर है, रेस्टोरेंट है, कैफे है, कोई you know hotel है, कहीं भी जो लोकेशन स्पेसिफिक है वहां पे आपको इस तरह की लोकेशन दिखाई जाती है। ये लोकेशन दिखाने का पर्पज यही है कि ऐड देखने के साथ ही आपको पता चल जाए कि ये लोकेशन कहां पर है, ये एड्रेस कहां पर है, और अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो डायरेक्टली आप चले जाएंगे गूगल मैप्स के you know application पर या इंटरफेस पर, और वहां से डायरेक्टली आप उस लोकेशन को विजिट कर सकते हैं। ये उन सारे बिजनेस के इंपॉर्टेंट है जो अपने लोकेशन पर लोगों को इनवाइट करना चाहते हैं, चाहे वो कोचिंग बिजनेस है, चाहे रेस्टोरेंट्स है, होटल्स है, रिटेल स्टोर्स है, शोरूम्स है, कुछ भी हो सकता है। इस केस के आपको दो चीजें कंपलसरी है। फर्स्ट कंपलसरी है आपका गूगल माई बिजनेस या फिर आपकी गूगल लोकेशन ऑलरेडी वो गूगल पर होनी चाहिए, तभी ये काम करेगा। और दूसरी चीज कि जिस आईडी से आप इसको मैनेज करते हैं उसी आईडी से आपको अपने Google ads अकाउंट में इसको लिंक करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर हम आते हैं एसेट्स के ऑप्शन पे, क्लिक करते हैं प्लस के बटन पर। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। जैसे कि अगर आपने देखा है कि अगर आपका मान लीजिए एक ही बिजनेस है और एक ही लोकेशन है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्टली लोकेशन पे जाकर उसको ऐड कर सकते हैं। बट आपके मल्टीपल लोकेशंस हैं, यानी मल्टीपल सिटीज में आपके अलग-अलग शोरूम्स हैं, अलग-अलग ऑफिसेज हैं, अलग-अलग रिटेल स्टोर हैं, तो भी आप लोकेशन के ग्रुप बना सकते हैं। और थर्ड ऑप्शन है कि अगर आपका let's say कि फ्रेंचाइजी बेस्ड बिजनेस है, मान लीजिए मैकडोनल्ड्स है, अब मैकडोनल्ड्स के स्टोर हर ऑलमोस्ट शहर में या हर ऑल्सो, you know city में प्लेस्ड है, उस केस में क्या होगा कि ये आपके एफिलिएट्स हैं, आपके बिहाफ पे आपके प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो उनको भी आप मैनेज कर सकते हैं। यानी एक पेरेंट अकाउंट चेन जो ग्रुप है वो अकाउंट बना सकता है और फिर डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है अलग-अलग जगह पर। तो हमारे केस में मोस्टली बिजनेसेस के एक या दो लोकेशंस होती हैं, ज्यादातर तीन चार होती हैं। तो उस केस में आर लोकेशन पर हम लोग क्लिक करेंगे एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर दो ऑप्शन है, गूगल बिजनेस प्रोफाइल या चेन स्टोर्स। तो चेन स्टोर्स तब होता है जब आपकी कोई बहुत बड़ी चेन है। लेट्स सपोज अगर आपकी इंडिया में कोई बहुत बड़ा बिजनेस की चेन है तो यहाँ पर इंडिया पे हमने क्लिक किया और यहाँ पर आप देखेंगे इंडिया में इतने सारे अभी लिस्टेड हैं जो कि you know branded chain stores हैं और Anokhi, any time fitness, Apollo pharmacy, ये सब फ्रेंचाइजी बेस्ड बिजनेस है। तो उस केस में आप अगर आप कोई फ्रेंचाइजी चलाते हैं इन सब में से किसी की तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं तो गूगल बिजनेस प्रोफाइल पर आ जाइए। यहाँ पर आपको अपना मैनेजर अकाउंट यानी जहां पर आपके पास एक्सेस है, मैनेजर एक्सेस या ओनर एक्सेस दोनों चलेगा, उस मेल आईडी को आपको सेलेक्ट करना है और वहां पर आपको लोकेशन दिखाएगी। अगर आपके पास गूगल माई बिजनेस की प्रोफाइल नहीं है तो ये एक्सटेंशन काम नहीं करेगा। आप किसी से रिक्वेस्ट ले सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं अगर किसी और के पास एक्सेस है इस अकाउंट पे, या फिर enter a domain to ask for access, but आपके पास एक्सेस होना कंपलसरी है। जब आप इस पर्टिकुलर मेल आईडी को यूज कर लेंगे जो आपके पास एक्सेस है और नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना बिजनेस नेम, आपकी उसका एड्रेस और जो भी लेबल्स आपने डाल रखे हैं वो दिखाई देगा। और जैसे ही एक बार आप इसको सेव कर देते हैं तो यहाँ पर जो एक्सटेंशन है वो इस तरह से यहाँ पर आपको दिखाई देगा, जहां पर जो भी लोकेशन है वो सारी लोकेशन आपकी यहाँ पर ऑटोमेटिकली फेच कर ली जाएगी। बट एज I said, अगर आपके पास गूगल माई बिजनेस प्रोफाइल नहीं है तो ये काम नहीं करेगा। तो ये था first extension, that is location extension. Second बात करते हैं Price एक्सटेंशन या Price Asset की। अगर आप लेट्स से अपने एड में सर्विसेज दिखाना चाहते हैं या ऑफ प्राइसेस दिखाना चाहते हैं, तो फॉर एग्जांपल ये दिखता कैसे, पहले ये बात कर लेते हैं Price एक्सटेंशन एग्जांपल। और अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से ये Price एक्सटेंशंस दिखते हैं, जहां पे अगर आप इनको थोड़ा क्लोजली देखें, मैं थोड़ा जूम इन करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर आप अपनी सर्विसेज की Price रेंज डाल सकते हैं, ऑफर्स डाल सकते हैं। सो दैट लेट्स से अगर आप कोई सर्च कर रहा है, for example x-ray services, x-ray की सर्विस सर्च कर रहा है, एक्सरे करवाना है उसको, आप बहुत सारे ऐड अगर उसको दिख रहे हैं और अगर उसको सबसे कम Price वाला चाहिए और अगर आपके ऐड में ऑलरेडी लिखा हुआ है कि let's say 25% on off on x-ray services, 10% off on medical services, medicine और समथिंग लाइक दैट, तो ये एक बहुत अच्छा हुक है आपके ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए, क्योंकि डिस्काउंट किसे अच्छा नहीं लगता, सबको डिस्काउंट अच्छा लगता है। और अगर आप Price ऑन द स्पॉट दिखा देते हैं तो बहुत बार डिसीजन लेने में ईजी हो जाता है। तो इस एसेट को यूज करने के लिए आपको आना है डैशबोर्ड के अंदर और यहाँ पर Price को सेलेक्ट करके ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अगेन इसको कैंपेन लेवल पे, एड अकाउंट लेवल पे और एड ग्रुप लेवल पे, तीनों पे ही दिखा सकते हैं। मैं अभी कैंपेन लेवल पे रखता हूँ। Create new language English, type brand, events, location, neighbourhood, product categories, product tiers, service categories, service tiers, ये सारे ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल हमारे केस में है सर्विस कैटेगरीज, मान लीजिए हम अलग अलग टाइप की सर्विसेज देते हैं, उन सब के Price डालने हैं। करेंसी आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम चूज करेंगे आईएनआर, तो यहाँ पे हमने चूज किया आईएनआर। Price क्वालिफायर कोई फ्रॉम यानी रेंज बता सकते हैं कि फ्रॉम इतने से स्टार्ट होती है, अप टू इतना जाती है, ऑन एन एवरेज इतना आती है। लेट्स से मैं फ्रॉम चूज करता हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल हम you know medical services देते हैं, like x-ray services, blood test services, sonography services, like kind of thing. तो हम यहाँ पर डाल सकते हैं सोनोग्राफी स्टार्ट, सोनोग्राफी टेस्ट, ठीक है, सोनोग्राफी टेस्ट, ये हमारा हेडर हो गया। Start from let's say six double nine for example, ठीक है। यूनिट अगर है तो डिफाइन कर दीजिए, नहीं है तो कोई मत कीजिए। या फिर लेट्स से अगर मान लीजिए हमारी सर्विसेज हैं about digital marketing, so we say SEO services from let's say हम बोलते हैं कि nine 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 and per month, right, per month से स्टार्ट होती है। ऐसे ही आप अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, फाइनल यूआरएल दे सकते हैं, मोबाइल का भी ऑप्शन दे सकते हैं। ऐसे ही आप और भी या you know price assets बना सकते हैं। एसईओ के अलावा लेट्स से मैं बोलता हूँ PPC services, PPC services for example seven triple nine again per month, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये दिखाई देगा आपका जो Price एक्सटेंशन है, और ये Price काफी हेल्प करती है आपके यूजर्स को क्विक डिसीजन लेने में, बिकॉज अल्टीमेटली देखिए हर किसी को Price से मतलब है, क्योंकि आप कोई चीज फ्री में तो दे ही नहीं रहे। Price है, चाहे प्रोडक्ट है या सर्विस है, दोनों की Price है। और अगर आपकी ऐसी Price है जो कॉम्पिटिटिव है, बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव प्राइसिंग है, तो इट इज बेटर कि आप उसको दिखा सकते हैं, इवन स्टार्टिंग Price भी दिखा सकते हैं, सो दैट यूजर्स को ईजी होता है एक्शन लेने में और वो जल्दी से आप पे ट्रस्ट कर सकते हैं। और अगेन यहाँ पर यूआरएल ऑप्शन में आप ट्रैकिंग पैरामीटर्स एंड अगेन सब कुछ लगा सकते हैं। तो ये था आपका Price एक्सटेंशन या Price Asset. अब बात करते हैं प्रमोशंस की। Promotion में मतलब है Discount, Promotion का मतलब है Discount. Price का मतलब था कि हम Price रेंज दिखा रहे हैं, अब हम Discount भी दिखा सकते हैं, Discount कूपन्स भी दिखा सकते हैं कि अगर किसी को जैसे आपको you know कोई सेल चल रही है, for example Independence Day sale है, तो आप बोल सकते हैं डायरेक्टली वहीं पे दिखा सकते हैं कि fifty percent off on Independence sale या इंडिपेंडेंस ऑफर। तो यहाँ पर आपको Promotion Asset को सेलेक्ट करना है, ऐड न्यू पे क्लिक करना है, और अगेन यहाँ पर भी आप इसको campaign account and ad group level पे दिखा सकते हैं। ओकेजन, ये देखिए क्या क्या ओकेजन है। सिंस हम इंडिया में है तो यहाँ पर इंडिया और जितने भी वर्ल्ड वाले मेजर ओकेजन हैं वो सब हैं। Navratri, new year, parents day, Passover, Ramadan, singles day, यानी बहुत सारे ऑप्शंस हैं अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड वाइड। आप इसमें से जो भी आपको ठीक लगता है वो ले सकते हैं। अगर आपको नहीं जमता है यहाँ पर कि कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर उस केस में आप यहाँ पर ओकेजन नन रख सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे ओकेजन रखना है इंडिपेंडेंस डे, तो इंडिपेंडेंस डे जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो बाय डिफॉल्ट ये टेक्स्ट लिख के आ जाएगा। अगर आप इसको चूज नहीं करते हैं, ठीक है, आप इसको लेट्स से चूज नहीं करते हैं, अगर आप इसको हटा देते हैं, रिफ्रेश करना पड़ेगा एक बार हटाने के लिए। अगर आप ओकेजन चूज नहीं करते हैं तो ओकेजन हट जाएगा वहां से, फिर आप जो कस्टम टेक्स्ट लिखना चाहते हैं अपने पूरे ऑफर में सिर्फ वही दिखाई देगा। तो ओकेजन मैंने कर दिया none, English language yes, USD की जगह हम चूज करेंगे आईएनआर, आईएनआर चूज कर लेते हैं हम लोग यहाँ से। एंड देन यहाँ पे Promotion टाइप मॉनेटरी Discount, यानी आप discount in terms of price देना चाहते हैं, परसेंटेज देना चाहते हैं, अप टू इतने परसेंट ऑफ या अप टू इतने रुपीज ऑफ ये देना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं परसेंटेज में Discount दूंगा कि लेट्स से 25% ऑफ है, क्लियर है। आइटम आपका हो गया let's say SEO service for example, एसईओ सर्विसेज, ठीक है, ये आपका आइटम हो गया। तो आप बोलेंगे 25% ऑफ ऑन एसईओ सर्विसेज, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ on SEO services, on SEO services. Final URL आपका जो है वो लिख सकते हैं। Promotion डिटेल्स में ऑन ऑर्डर्स ओवर या प्रोमो कोड आप दे सकते हैं। तो अगर आपका ई कॉमर्स वेबसाइट है तो आप कोई प्रोमो कोड दे सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल प्रोमो कोड है welcome 25, for example welcome 25 is the promo code. तो आप बोलेंगे 25% off on SEO services code welcome 25, ठीक है। अगर आप प्रोमो कोड नहीं देते, ऑन ऑर्डर्स ओवर यानी एक Price रेंज सेलेक्ट कर देते हैं कि आपको 25% Discount मिलेगा बट 250 के अबव ऑर्डर्स पे मिलेगा, 2500 के अबव पे मिलेगा, इस तरह से आप दे सकते हैं। एंड प्लस अगेन Promotion, क्योंकि हर टाइम आप अगर रन करना चाहते हैं तो ओके है, पर अगर आप let's say occasion specific है, Independence Day, Holi day, something like that, तो फिर यहाँ पर आप उसकी डेट रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको let's say Independence Day 15 अगस्त को आता है तो आपने let's say 1 week पहले स्टार्ट किया सेवेंथ या एट्थ को, एंड then sixteenth को या फिफ्टींथ की डे एंड को आपने उसको फिनिश कर दिया। तो यहाँ से स्टार्ट डेट और एंड डेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और एक काफी अच्छा ऑप्शन है अट्रैक्ट करने के लिए, स्पेशली उन लोगों के लिए जो डिस्काउंट्स देते हैं, जो ई कॉमर्स प्रोडक्ट सेल करते हैं या ओकेजन स्पेसिफिक कूपन्स निकालना चाहते हैं, because आपको फिर यहाँ पर ही आप यूजर को दिखा सकते हैं जो भी Discount है, तो यूजर को ईजी होगा डिसीजन लेने में कि मुझे इसके साथ मुझे इस एड पर क्लिक करना है या फिर नहीं। ये हुआ आपका Promotion एसेट्स या आप बोल सकते हैं discount asset, right. And then यहाँ पर एक एसेट बचता है वो है ऐप, लास्ट है, इसको भी कवर करते हैं। तो ऐप का मतलब है कि अगर आप कोई ऐप है, तो फॉर एग्जांपल आपने जब स्विगी के या जोमेटो के ऐड देखे होंगे तो आपको दिखता होगा कि डाउनलोड ऐप करके आता है। तो मैं यहाँ पर डालता हूँ order food online for example. तो जब मैं ऑर्डर फूड ऑनलाइन डालूंगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एड्स की अगर हम बात करें, एड्स की हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एड्स दिख रहे हैं, लेकिन एड्स के अंदर जो एक्सटेंशन है वो डाउनलोड ऐप का भी आता है। मैं आपको डायरेक्टली फिर एग्जांपल ही दिखा देता हूँ, download app extension, app extension example, और यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से यहाँ पर ऐप के दिखते हैं। ये यूजुअली मोबाइल में दिखेंगे क्योंकि डेस्कटॉप में आप इंस्टॉल नहीं कर पाओगे अनटिल अनलेस आपकी डेस्कटॉप एप्लीकेशन है। तो यहाँ पर इस तरह से आपको एक्सटेंशन दिखेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल अमेजॉन की एप्लीकेशन हो गई, you know Flipkart की हो गई, और भी कोई एप्लीकेशन हो गई। तो जहां भी आपको एप्लीकेशन स्पेसिफिक दिखाना है वहां पर एप्लीकेशन डाल सकते हो। इसको यूज कैसे करना है तो आप आएंगे एसेट्स के अंदर, ऐप को सेलेक्ट करेंगे, ऐड न्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। ऑफकोर्स यहाँ पर आप इसको तीनों लेवल्स पे लगा सकते हैं। इंस्टॉल ऐप इस तरह से आपका बटन आएगा मोबाइल के अंदर, और यहाँ पर आप एंड्रॉइड या आईओएस दोनों में से किसी भी ऐप को लिंक कर सकते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कोई ऐप का नाम देते हैं, तो फॉर एग्जाम्पल किसी भी एक ऐप का नाम दे देते हैं just for education purpose randomly.
तो मान लीजिए मुझे गूगल की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कराना है, लाइक व्हाट्सएप मैसेंजर एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर उसका लिंक आ जाएगा और इंस्टॉल नाउ के बटन पर जब कोई क्लिक करेगा तो डायरेक्टली प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर रीडायरेक्ट हो जाएगा और लिंक टेक्स्ट में मैं डाल सकता हूँ इंस्टॉल ऐप नाउ. क्लियर है, मैं कुछ ऐसा डाल सकता हूं। तो यहाँ पर इंस्टॉल ऐप नाउ का जो लिंक टेक्स्ट है वो यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूँ 25% off on mobile app users, ऐसा कुछ मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो आपको 25% Discount मिल जाएगा, या फर्स्ट ऑर्डर पे आपको जैसे 10% Discount मिल जाएगा। तो ये भी एक अच्छा तरीका है आपकी मोबाइल ऐप के डाउनलोड्स बढ़ाने में, क्योंकि ऐड तो आप रन कर ही रहे हैं और मोबाइल ऐप को आपको प्रमोट करना है ज्यादा से ज्यादा, तो मोबाइल ऐप एक्सटेंशन बहुत अच्छी, बहुत अच्छा ऑप्शन है जो कि आप यूज कर सकते हैं। तो गाइज ये थे ऑप्शन जो हमने देखे। इसमें एक ऑप्शन बचा हुआ है Structured Snippet, इस पर आप क्लिक करेंगे। Structured Snippet क्या होता है गाइज? Structured Snippet का मतलब है कि ये आपके स्पेसिफिक you know areas के बारे में बात करता है। लेट्स से आप रियल एस्टेट में डील करते हो तो एम्यूनिटीज के बारे में बात करता है, एजुकेशन में डील करते हैं तो कोर्सेज के बारे में, यानी ये हाईलाइट करता है आपके टाइप ऑफ ऑफरिंग्स को। तो अगर आप इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तीनों ऑप्शंस आपको मिलते हैं और यहाँ पर इंग्लिश के बाद हेडर टाइप, हेडर टाइप में amenities, brand, courses, degree program, destination, features, यानी based on your business need आप चूज कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हमारा डिग्री प्रोग्राम है तो हम डिग्री प्रोग्राम्स में दिखा सकते हैं और ये डिस्क्रिप्शन का पार्ट बन जाता है, यानी डिस्क्रिप्शन में ही आपको दिखता है। तो फॉर एग्जाम्पल हम दिखाना चाहते हैं हमारे बीबीए इन मार्केटिंग मैनेजमेंट, एक हमारा लेट्स से ये कोर्स है, BCom with let's say ACCA ये हमारा दूसरा कोर्स है, एमबीए इन एचआर ये हमारा थर्ड कोर्स है। तो ये आपके क्या हो गए Structured Snippet, यानी ये आपके कोर्सेज के बारे में और ज्यादा लोगों को बताएंगे अपार्ट फ्रॉम डिस्क्रिप्शन। तो इससे आपके ओवरऑल डिस्क्रिप्शन की लेंथ बढ़ती है, आपको ज्यादा टेक्स्ट लिखने को मिलता है और अपने कोर्स, अपने जो भी एमिनिटीज यानी की पॉइंट्स है उनको हाईलाइट करने का ऑप्शन मिलता है बिना डिस्क्रिप्शन के टेक्स्ट को यूज किए हुए। तो ये है Structured Snippet जिनको आप यूज कर सकते हैं और ये बहुत अच्छा you know वे है आपके हाईलाइट्स को दिखाने के लिए। एंड लास्ट बचता है Callout extension. Callout का मतलब है कि ऐसे टेक्स्ट जो कि यूजर को इंकरेज करेंगे एक्शन लेने के लिए। तो हम अगर इसको ऐड करते हैं तो Callout extension में let's say call us today ऐसा कुछ लिख सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं अगर आप एक प्लेसमेंट कोचिंग है जो डिजिटल मार्केटिंग you know coaching देते हैं और प्लेसमेंट के ऊपर फोकस करते हैं तो आप बोल सकते हो hundred plus hundred percent placement assistance, right. यानी ऐसे वर्ड्स जिनको देख के यूजर आपके एड पे क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाए। आप यहाँ पे दे सकते हैं thirty days money back guarantee for example, मतलब डिपेंडिंग ऑन आपके बिजनेस के नेचर और आप क्या you know use करते हैं, इस तरह से आप उसको यूज कर सकते हैं Callout extension को। और ये Callout extension कुछ इस तरह से आपके डिस्क्रिप्शन का पार्ट बन जाता है, जिससे कि यूजर को ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है। तो गाइज ये थे सारे एक्सटेंशन। प्रीवियस प्रीवियस वीडियोस में हम ये बाकी एक्सटेंशंस को कवर कर चुके हैं और रिमेनिंग को आज हमने एक कंबाइंड वीडियो में कवर कर लिया है। अब नेक्स्ट जो आने वाली वीडियोस में है उनमें हम देखेंगे और भी deep insights about Google ads account, जैसे कि नेगेटिव कीवर्ड्स क्या होते हैं, कॉम्पिटिटर एनालिसिस कैसे करते हैं, ऑक्शन इनसाइट क्या होते हैं एंड मच मोर थिंग। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आने वाली हैं और बहुत सारे कोर्सेज हम लॉन्च करने वाले हैं हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice.